Welcome direction study point. दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं भारत के जितने भी राज्य हैं, सभी राज्य में जो भी उच्च न्यायालय हैं, वहाँ के वर्तमान उच्च वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है, उसकी स्थापना कब हुई थी, खंडपीठ कहाँ पर है और उस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में कौन कौन से राज्य आने आते हैं। तो देखिए, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और जो सारी अपडेट है हमने जुलाई 2020 के अनुसार लिया है, यानी कि आपको सभी उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे वह एकदम लेटेस्ट अपडेट के साथ देखने को मिलने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। अगर आप चैनल पहली बार आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, आप सभी को पता होगा भारत हमारे देश में वर्तमान में उच्च न्यायालय की संख्या लगभग 25 हो, हो गई है। देखिए, पहले हमारे देश में 24 उच्च न्यायालय थे, लेकिन 2019 में आंध्र प्रदेश के अमरावती में जो है देश का 25वां उच्च न्यायालय स्थापित किया गया और हमारे देश में वर्तमान में उच्च न्यायालय की संख्या जो है 25 हो गई है। तो इन्हीं के बारे में हम आज जानने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, हमारा पहला उच्च न्यायालय क्या है? पहला उच्च न्यायालय है कलकत्ता उच्च न्यायालय। इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ बासठ में। देखिए, सबसे पहले हमारे देश में जो है अठारह सौ बासठ में चार उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी, आपको याद रखना है। अठारह सौ बासठ में देखिए तीन उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी, कलकत्ता उच्च न्यायालय, बॉम्बे उच्च न्यायालय और मद्रास उच्च न्यायालय। कलकत्ता उच्च न्यायालय का जो मुख्यालय है, यानी कि जो मुख्य है मुख्यालय, वो कोलकाता में है। इसका जो खंडपीठ है वह पोर्ट ब्लेयर में भी है। कलकत्ता उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में कौन कौन से राज्य आते हैं, तो आपको याद रखना होगा पश्चिम बंगाल और अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है कलकत्ता उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आते हैं। और कलकत्ता कलकत्ता उच्च न्यायालय के जो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम क्या है? टी बी एन राधाकृष्णन। आपको नाम याद रखना है, टी बी एन राधाकृष्णन वर्तमान में कलकत्ता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। हमारा दूसरा उच्च न्यायालय है वो है बॉम्बे उच्च न्यायालय, यानी कि बॉम्बे High court. इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ बासठ में। बॉम्बे High court का जो मुख्य पीठ है वो मुंबई में है और इसका इसके दो खंडपीठ हैं। देखिए, आपको याद रखना होगा, पहला खंडपीठ कहाँ पर है? नागपुर में, और दूसरा खंडपीठ जो है गोवा की राजधानी पणजी में। पहला खंडपीठ नागपुर, दूसरा पणजी में और तीसरा औरंगाबाद में, यानी कि बॉम्बे High court के तीन खंडपीठ हैं। अब अगर हम बात करें कि बॉम्बे उच्च न्यायालय के अंतर्गत कौन कौन से राज्य आते हैं, तो आपको याद रखना होगा महाराष्ट्र, गोवा और दादरा और नगर हवेली और दमन द्वीप, यानी कि ये चार जो हैं स्थान, महाराष्ट्र, गोवा, दादरा नगर हवेली और दमन और दीव, ये जो चार स्थान हैं वह कलकत्ता वह बॉम्बे High court के अधिकार क्षेत्र में आते हैं। और वर्तमान में बॉम्बे High court के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं, तो आपको नाम याद रखना होगा प्रदीप नंद जोग जो है वर्तमान में बॉम्बे High court के मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला हमारा उच्च न्यायालय है मद्रास उच्च न्यायालय। देखिए, मद्रास उच्च न्यायालय की स्थापना भी हुई थी अठारह सौ बासठ में और इसका जो मुख्य पीठ है वो चेन्नई में है। इसका खंडपीठ कहाँ पर है, तो मद्रास उच्च न्यायालय का जो खंडपीठ है वो मदुरै में है। मद्रास उच्च न्यायालय के अंतर्गत दो राज्य आते हैं, एक हमारा हो जाएगा तमिलनाडु और एक केंद्र शासित प्रदेश हो जाएगा पुडुचेरी। यह दोनों आते हैं मद्रास High court के कार्यक्षेत्र में। और अगर हम बात करें कि वर्तमान में मद्रास उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो आपको नाम याद रखना होगा अमरेश्वर प्रताप शाही। अमरेश्वर प्रताप शाही जो है वर्तमान में मद्रास उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं।
अगला हमारा उच्च न्यायालय है चौथा इलाहाबाद उच्च न्यायालय। देखिए जो इलाहाबाद High court है इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह में इलाहाबाद High court की स्थापना हुई थी और इसका जो खंडपीठ है वह लखनऊ में है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय का जो खंडपीठ है वो लखनऊ में है और इसके अधिकार क्षेत्र में जो आता है वो है हमारा उत्तर प्रदेश, क्योंकि उत्तर प्रदेश एक बड़ा राज्य है, इसलिए उत्तर प्रदेश का ही सिर्फ जो है अधिकार क्षेत्र में आता है इलाहाबाद उच्च न्यायालय के अंतर्गत और इसका जो खंडपीठ है वह लखनऊ में है। बात करें कि इलाहाबाद उच्च न्यायालय के वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो आपको नाम याद रखना होगा गोविंद माथुर। वर्तमान में जो है इलाहाबाद उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं गोविंद माथुर। हमारा पांचवा उच्च न्यायालय है कर्नाटक उच्च न्यायालय यानी कर्नाटक High court. इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ चौरासी में। कर्नाटक High court का जो दोस्तों मुख्यालय है वो बेंगलुरु में है और इसका जो खंडपीठ है वह धारवाड़ और गुलबर्ग में है। कहाँ पर? धारवाड़ और गुलबर्ग में है और इसके अधिकार क्षेत्र में जो है कर्नाटक राज्य आता है। अगर हम बात करें कि वर्तमान में कर्नाटक उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं अभय श्रीनिवास ओका। कर्नाटक उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं अभय श्रीनिवास ओका, करेक्ट है। अगला हमारा उच्च न्यायालय है पटना उच्च न्यायालय यानी कि पटना High court. देखिए पटना High court की स्थापना कब हुई थी? 1916 में। पटना High court की स्थापना हुई थी 1916 में। इसका मुख्यालय है पटना में। और अगर हम बात करें कि देखिए इसका कोई भी खंडपीठ नहीं है पटना उच्च न्यायालय का। अधिकार क्षेत्र में हमारा आता है बिहार। और वर्तमान में पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो देखिए वर्तमान में पटना उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है संजय करोल। इनका नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सातवां हमारा उच्च न्यायालय है गुवाहाटी उच्च न्यायालय। देखिए गुवाहाटी उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 1948 में। मुख्यालय है गुवाहाटी में और इसके तीन खंडपीठ हैं। देखिए गुवाहाटी उच्च न्यायालय के तीन खंडपीठ हैं, पहला कोहिमा में, दूसरा आइजोल में और तीसरा ईटानगर में। इसके अधिकार क्षेत्र में कौन कौन से राज्य आते हैं? देखिए पहला हमारा हो जाएगा असम, दूसरा हो जाएगा नागालैंड, तीसरा है मिजोरम और चौथा है अरुणाचल प्रदेश। देखिए ये चार राज्य में इसका जो अधिकार क्षेत्र आता है। और देखिए वर्तमान में यहाँ के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा अजय लांबा जो है वर्तमान में गुवाहाटी उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला हमारा राज्य है उड़ीसा उच्च न्यायालय। देखिए उड़ीसा उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 1948 में और इसका जो मुख्यालय है वह कटक में है। उड़ीसा उच्च न्यायालय का मुख्यालय कटक में है। कोई भी खंडपीठ नहीं है उड़ीसा उच्च न्यायालय का और इसके अधिकार क्षेत्र में केवल एकमात्र राज्य उड़ीसा आता है। और यहाँ के वर्तमान जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है कल्पेश सत्येंद्र झावेरी। क्या नाम है? कल्पेश सत्येंद्र झावेरी जो है वर्तमान में उड़ीसा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का नाम है। हमारा नौवां उच्च न्यायालय है राजस्थान उच्च न्यायालय। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1950 में। राजस्थान उच्च न्यायालय का जो मुख्य मुख्य पीठ है यानी कि जो मुख्यालय है वो हमारा जोधपुर में है और इसका जो एक खंड पीठ है वो जयपुर में है। राजस्थान उच्च न्यायालय के अंतर्गत जो आता है केवल राजस्थान का कार्य क्षेत्र आता है और यहाँ के वर्तमान जो मुख्य न्यायाधीश है उनका नाम है इंद्रजीत मोहंती। देखिए इंपॉर्टेंट है, इंद्रजीत मोहंती वर्तमान में जो है राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं।
दसवां हमारा उच्च न्यायालय है जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय। देखिए जो जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय है इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन में। मुख्य पीठ कहाँ पर है? श्रीनगर में। और देखिए यह जम्मू कश्मीर का अधिकार क्षेत्र इसके अंतर्गत आता है। देखिए जम्मू कश्मीर और लद्दाख अब दोनों इसके अंदर आ गया। देखिए आपको याद रखना हो जम्मू कश्मीर और जो है लद्दाख का अधिकार क्षेत्र इसी के अंतर्गत आ गया है। तो देखिए जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं गीता मित्तल, इनका भी नाम आपको याद रखना है। अगला हमारा राज्य है मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय। देखिए मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छप्पन में। यहाँ का जो मुख्य पीठ है वो जबलपुर में है और इसके दो खंडपीठ हैं, कहाँ पर? एक ग्वालियर में और एक इंदौर में जो है खंडपीठ है। इसके कार्य क्षेत्र में आता है मध्य प्रदेश और यहाँ के जो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है अजय कुमार मित्तल। देखिए मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं अजय कुमार मित्तल। हमारा बारहवां राज्य है केरल उच्च न्यायालय। देखिए केरल उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छप्पन में। जो मुख्य पीठ है यहाँ का कोच्चि में है और कोई भी देखिए यहाँ का जो कोच्चि है कोई भी खंडपीठ नहीं है। देखिए यहाँ के अधिकार क्षेत्र में दो राज्य आते हैं, एक केरल और एक केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप। यहाँ के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? एस मणि कुमार जो है वर्तमान में केरल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं कौन? एस मणि कुमार। अगला हमारा राज्य है गुजरात उच्च न्यायालय। देखिए उच्च न्यायालय क्या है? गुजरात उच्च न्यायालय। इसकी स्थापना हुई थी 1960 में। जो मुख्य पीठ है वो अहमदाबाद में है और खंडपीठ कोई भी नहीं है। गुजरात उच्च न्यायालय के अंतर्गत गुजरात राज्य ही आता है और यहाँ के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो आपको नाम याद रखना होगा विक्रमनाथ जो है वर्तमान में गुजरात उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला हमारा उच्च न्यायालय है चौदहवां दिल्ली उच्च न्यायालय। देखिए दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छाछठ में। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। कोई भी खंडपीठ दिल्ली उच्च न्यायालय का नहीं है। और इसके कार्य क्षेत्र में क्या आता है? देखिए जो एनसीटी दिल्ली है इसके अंतर्गत में आता है। एनसीटी का मतलब क्या हो गया? National capital territory. National capital territory Delhi जो है इसके कार्य क्षेत्र में आता है। और यहाँ के जो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश उनका नाम क्या है? धीरू भाई नारायण भाई पटेल। क्या नाम है? धीरू भाई नारायण भाई पटेल जो है वर्तमान में दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला हमारा राज्य हो जाएगा पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय। देखिए पंजाब और हरियाणा का संयुक्त उच्च न्यायालय है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छाछठ में और जो मुख्य पीठ है वो चंडीगढ़ में है और कोई भी खंडपीठ नहीं है। इसके कार्य क्षेत्र में तीन राज्य आते हैं, पंजाब, हरियाणा और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़। और यहाँ के जो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम क्या है? रविशंकर झा, जो वर्तमान में पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं रविशंकर झा। अगला हमारा उच्च न्यायालय है हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय। हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इकहत्तर में। मुख्य पीठ जो है शिमला में है, खंडपीठ कोई भी नहीं है। कार्य क्षेत्र में केवल हिमाचल प्रदेश आता है। और यहाँ के जो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश है उनका नाम है लिंगप्पा नारायण स्वामी। क्या नाम है? लिंगप्पा नारायण स्वामी वर्तमान में हिमाचल प्रदेश राज्य के हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं।
अगला हमारा राज्य है, अगला हमारा मुख्य न्यायालय है सिक्किम उच्च न्यायालय। सिक्किम उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 1975 में। मुख्य पीठ जो है गंगटोक में है। देखिए सिक्किम उच्च न्यायालय का मुख्य पीठ कहाँ पर है? गंगटोक में। कोई भी खंडपीठ नहीं है। इसके अंतर्गत एकमात्र राज्य हमारा आता है सिक्किम। और यहाँ के जो मुख्य न्यायाधीश वर्तमान में है उनका नाम है अरूप के गोस्वामी। क्या नाम है? अरूप के गोस्वामी। अगला हमारा उच्च न्यायालय है छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय। इसकी स्थापना हुई थी 2000 में। मुख्य पीठ है बिलासपुर में, खंडपीठ कोई भी नहीं है। कार्य क्षेत्र में केवल छत्तीसगढ़ आता है। और यहाँ के वर्तमान जो मुख्य न्यायाधीश है उनका नाम क्या है? पी आर रामचंद्र मेनन। क्या नाम है? पी आर रामचंद्र मेनन जो है छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला हमारा उच्च न्यायालय है उत्तराखंड उच्च न्यायालय। उत्तराखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? सन 2000 में। मुख्य पीठ नैनीताल में है, खंडपीठ कोई भी नहीं है। कार्य क्षेत्र में केवल उत्तराखंड आता है। और यहाँ के वर्तमान जो मुख्य न्यायाधीश है उनका नाम क्या है? रमेश रंगनाथन जो है वर्तमान में उत्तराखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला हमारा राज्य है झारखंड उच्च न्यायालय। झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? सन 2000 में। मुख्य पीठ है रांची में, खंडपीठ कोई नहीं है। कार्य क्षेत्र में केवल झारखंड आता है। और यहाँ के वर्तमान जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है डॉक्टर रवि रंजन। देखिए सारे नाम आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। अगला हमारा राज्य है मेघालय उच्च न्यायालय। देखिए जो मेघालय उच्च न्यायालय है इसकी स्थापना सन 2013 में हुई थी। मेघालय के जो मुख्य न्यायालय का जो मुख्य पीठ है वह शिलांग में है, खंडपीठ कोई भी नहीं है। देखिए इसके अंतर्गत केवल मेघा मेघालय राज्य आता है। और यहाँ के जो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश है उनका नाम क्या है? मोहम्मद रफ़ीक जो है उनका वर्तमान में नाम है। अगला हमारा उच्च न्यायालय जो है वह है मणिपुर उच्च न्यायालय। देखिए मणिपुर की उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी 2013 में। यहाँ का जो मुख्य पीठ है वो मणिपुर की राजधानी इम्फाल में है। खंडपीठ कोई भी नहीं है। और यहाँ का जो कार्य क्षेत्र है वो केवल मणिपुर राज्य है। और यहाँ के जो वर्तमान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है रामलिंगम सुधाकर। क्या नाम है? रामलिंगम सुधाकर। अगला हमारा उच्च न्यायालय है त्रिपुरा उच्च न्यायालय। देखिए त्रिपुरा उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? सन 2013 में। यहाँ का जो मुख्य पीठ है वो त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में है, खंडपीठ कोई भी नहीं है। कार्य क्षेत्र में केवल त्रिपुरा आता है। और यहाँ के वर्तमान जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है अब्दुल हामिद कुरैशी। अगला हमारा उच्च न्यायालय है तेलंगाना उच्च न्यायालय, जिसकी स्थापना हुई थी सन 2019 में। मुख्य पीठ है हैदराबाद में, खंडपीठ कोई भी नहीं है। कार्य क्षेत्र में केवल तेलंगाना आता है। और वर्तमान में यहाँ के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है राघवेंद्र सिंह चौहान। और हमारा जो पच्चीसवां उच्च न्यायालय है वो क्या है? आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय, जो कि 2019 में स्थापना हुई थी। मुख्य पीठ अमरावती में है, खंडपीठ कोई भी नहीं है। कार्य क्षेत्र में केवल आंध्र प्रदेश आता है। और यहाँ के जो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है जस्टिस जे के माहेश्वरी। देखिए ये हमारे हो गए 25 राज्य। 25 राज्य के अपने स्थापना, खंडपीठ, मुख्यालय, कार्यक्षेत्र और वर्तमान मुख्य न्यायाधीश के नाम देख लिए।
दोस्तों, अगर हम बात करें कि भारत में वर्तमान में कितने उच्च न्यायालय हैं, देखिए भारत में वर्तमान में कुल 25 उच्च न्यायालय हैं। भारत में अठारह सौ बासठ ईस्वी में पहली बार तीन उच्च न्यायालय स्थापित किए गए, जिनमें कलकत्ता उच्च न्यायालय, बम्बई उच्च न्यायालय और मद्रास उच्च न्यायालय शामिल था। भारत का चौबीसवां उच्च न्यायालय हैदराबाद में 2019 में तेलंगाना में बना और देश का जो सबसे नवीनतम उच्च न्यायालय है वो पच्चीसवां उच्च न्यायालय आंध्र प्रदेश में बना, जो कि अमरावती में है और 2019 में स्थापित किया गया था। दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट था। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। अगर आप चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।